हेलो एवरिवन, वन्स अगेन वेलकम बैक टो आवर यूटूब क्लास, तो टुडेज आइम गोंग टो शेर सम्थिक विद यू, तो जैसे कि आपको थहमने लाइन स्क्रेन से क्लियर हो गया होगा, तो आज किस वीडियो के थुरू मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ, बि कोम ओनर्स डेली फिर साल गिवन करके कौन से यहर में कौन से कोस्टन जो रिपीट किये गए हैं, तो आज इस वीडियो के थुरू मैं आपको साथ शेर करने वाली हूँ, तो आई होप ही वीडियो आपके लिए काफी जादा हैल्फूल होगा, क्योंकि इसके थुरू आप प्रिपरेशन की काफी बेटर तरीके से कर सकते हो, क्योंकि जैसे के आपको पता है, प्यसके बहुत हमारे घ्रिपेट होने के जादा चांसिंज होते हैं, इसलिए आप पीवाई को हमेसा प्राफर करना चाहिए, एक्जैम में जाने से पहले जब आप प्रिप्रेशन कर रहे हो तो पीवाई को आपको जरूर देख लेना चाहिए तो इसके तुरू अपने प्रिप्रेशन को काफी सही तरीका कर सकते हो तो आई हो वीडियो आपके लिए काफी जादा helpful होगा तो अगर आपको क्लासे सही लगे ये वीडियो के तुरू आपको help मिलियो तो वीडियो के लाइक जरूर करना एंड अगर आप चैनल पर फर्स्ट टैम विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना क्योंकि इस चैनल के तुरू में आपके साथ विकॉम और डियू एस वैल के जितने भी सब्जेक्ट है इस पैसली जो विकॉम के हैं विकॉम ओनर्स के और विकॉम हई तो वीड 이후 रहे Nous जरूर को सब्कौर है क्สक्राइब काफी सारी कोश्चिन जोसके हैं कि आपके ज्यादा मृफू रिपीट केंगे हैं जब हम पता रहता है कि यह जो कोश्चेन ने एक्जाम में आ रखे हैं तो उस कंडिशन में क्या करते हैं उसकी त्यारी जो है सही तरीके से कर लेते क्योंकि ऐसा हो सकता है कि जो हम पढ़ रहें साइद एक्जाम में यह आ जाए तो इसलिए जब आप अपने प्रिप्रेशन क करोगे तो यह आपके लिए काफी ज्यादा हैलफुल हो जाएगा साथ ही आपके एकजाम में काफी ज्यादा मार्ट भी आइंग क्योंकि कोश्ट आपके पास पहले से गीवन रहेगा आप इनकी त्यारी पहले से अच्छे तरीके से कर जाओगे तो यह वीडियो जो है अपके करने में कोई दिक्कत नहीं आती है क्योंकि जब आप प्रप्रेशन कर रहे हो तो साथ ही अगर आपको यह पता चल जाए कि कौन से ऐसे कोश्टन है जो एक्जाम में बार बार आते हैं तो उससे कि आप अपने प्रप्रेशन को काफी बहतर तरीके से कर सकते हो जिस्ट आप आपको क्या करना है एक बार कोश्टन को रीड करना है दैन आपको देखना है कि जो कोश्टन है यह कौन से यूनिट में से आ रखें तो इस तरीके से जब आप कोश्टन को रीड करके अपने यूनिट में चेक करोगे दैन उसको आप रीड कर लोगे एक बार सही तरीके से क को मिलने में हेल्प करता है तो इस तरीके साब अच्छे तरीके से कर सकते हो चाहे तो आप इन कोश्चन के नोट्स बना लो या अगर आपके पास टाइम कम है तो आप इनके स्क्रिंशोट ले लो या आप टेलिग्राम पर जाके इसकी वीडियो को इसके पीडियाफ को डाउन और आप अपनी प्रिश्चन को काफी सही तरीके से कर सकते हो तो आई हो वीडियो आपके लिए कवीं जही जाधा हेलफ व्हाँ होगा जो केंच्छन है आपके इससे आपके एग्ड़ीः मिलेगा तो आज किस क्लासस में बस इतना ही क्योंकि आपकी साथ में यह के जो कौस